नमस्कार, आप देख रहे हैं ख़बर दोपहर। मैं हूं प्रीति सिंह। आइए शुरुआत करते हैं मुख्य समाचारों के साथ। लोकसभा चुनाव के पहले चरण के लिए प्रचार का आज आखिरी दिन। मैदान में नितिन गडकरी, किरेन रिजिजू, वीके सिंह समेत कई केंद्रीय मंत्री, हरीश रावत, जीतन राम मांझी, मुकुल संगमा और अजीत सिंह समेत कई दिग्गज भी चुनावी रण में। 20 राज्यों की इक्यानवे सीटों के लिए 11 अप्रैल को मतदान। आंध्र प्रदेश, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश विधानसभा की सभी सीटों और ओडिशा में पहले दौर की 28 सीटों के लिए आज थम जाएगा प्रचार। आंध्र प्रदेश की 175, सिक्किम की 32, अरुणाचल प्रदेश की सत्तावन और ओडिशा के एक में से 28 सीटों के लिए 11 अप्रैल को डाले जाएंगे वोट। कांग्रेस में भ्रष्टाचार ही शिष्टाचार। लातूर की रैली में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का संबोधन। कहा, नोट से वोट खरीदने की रही राजनीतिक संस्कृति। कर्नाटक और तमिलनाडु के कोयम्बटूर में भी करेंगे रैली। लोकसभा चुनाव के लिए चरम पर प्रचार। बीजेपी अध्यक्ष अमित शाह की तेलंगाना की शमशाबाद में रैली। बिजनौर में प्रियंका गांधी का रोड शो। राहुल गांधी की बिहार और असम में रैलियां। मायावती की बिजनौर में जनसभा। इजराइल के 120 सदस्यीय संसद के लिए मतदान जारी। प्रधानमंत्री नेतन्याहू और ब्लू एंड व्हाइट पार्टी के नेता बेनी गेंट्स के बीच सीधी टक्कर। शुरुआत चुनाव से जुड़ी खबरों के साथ। लोकसभा चुनाव के 11 अप्रैल को होने वाले प्रथम चरण के मतदान के लिए आज शाम पांच बजे प्रचार थम जाएगा। इस चरण में 20 राज्यों की इक्यानवे लोकसभा सीटों पर मतदान होना है। पहले चरण में 11 अप्रैल को 20 राज्यों की इक्यानवे सीटों पर मतदान होगा। इनमें आंध्र प्रदेश की 25, तेलंगाना आंध्र प्रदेश की 25 सीटें, तेलंगाना की 17, उत्तर प्रदेश की 8, महाराष्ट्र की 7, असम की 5, बिहार और ओडिशा की 4-4, अरुणाचल प्रदेश, पश्चिम बंगाल, जम्मू कश्मीर और मेघालय की दो दो सीटें हैं। वहीं मिजोरम, नागालैंड, सिक्किम, छत्तीसगढ़, त्रिपुरा, अंडमान निकोबार और लक्षद्वीप की एक एक सीट भी शामिल है। सात चरणों में देश भर की लोकसभा सीटों पर वोट डाले जाएंगे और नतीजों का ऐलान 23 मई को होगा। इस दौर में ये तमाम सीटें शामिल हैं जो पहले चरण में जहाँ मतदान होना है। कई दिग्गज इस दौर में अपनी किस्मत आजमा रहे हैं और जिन पर सबकी नजरें हैं उनमें कुछ बड़े नाम हैं। महाराष्ट्र की नागपुर सीट पर केंद्रीय मंत्री और बीजेपी के वरिष्ठ नेता नितिन गडकरी का मुकाबला कांग्रेस उम्मीदवार नाना पटोले से होगा। अरुणाचल प्रदेश की अरुणाचल पश्चिम लोकसभा सीट से इस बार केंद्रीय गृह राज्य मंत्री और बीजेपी नेता किरेन रिजिजू मैदान में हैं। उनका सामना पूर्व मुख्यमंत्री नबाम तुकी से है। अल्मोड़ा लोकसभा सीट पर बीजेपी के अजय टमटा का मुकाबला कांग्रेस के प्रदीप टमटा से है, जबकि लोकसभा जम्मू लोकसभा सीट पर बीजेपी उम्मीदवार जुगल किशोर शर्मा का मुकाबला कांग्रेस के रमन भल्ला से है। मुजफ्फरनगर लोकसभा सीट पर बीजेपी उम्मीदवार संजीव बालियान और राष्ट्रीय लोकदल के अध्यक्ष चौधरी अजीत सिंह के बीच सीधा मुकाबला है। बागपत लोकसभा सीट पर इस बार मौजूदा केंद्रीय मंत्री और बीजेपी उम्मीदवार सत्यपाल सिंह और एसपी बीएसपी आरएलडी गठबंधन से आरएलडी कैंडिडेट जेएन चौधरी में सीधी लड़ाई है। उत्तराखंड की नैनीताल लोकसभा सीट पर बीजेपी के अजय भट्ट और पूर्व मुख्यमंत्री और कांग्रेस उम्मीदवार हरीश रावत के बीच मुकाबला है। गया लोकसभा सीट पर पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी का मुकाबला जेडीयू के विजय मांझी से है। गाजियाबाद से केंद्रीय मंत्री वीके सिंह मैदान में हैं। वहीं लोकसभा चुनाव के चौथे चरण में नौ राज्यों की इकहत्तर सीटों के लिए आज नामांकन दाखिल करने की आखिरी तारीख है। दस अप्रैल को नामांकन पत्रों की जाँच होगी। बारह अप्रैल तक नाम वापस लिए जा सकते हैं। चौथे चरण का मतदान उनतीस अप्रैल को होगा और नतीजों का ऐलान तेईस मई को होगा। चौथे चरण में महाराष्ट्र में सत्रह, राजस्थान और उत्तर प्रदेश में तेरह तेरह सीटें, मध्य प्रदेश और ओडिशा में छह छह सीटें, पश्चिम बंगाल की आठ, बिहार की पांच, झारखंड की तीन, जम्मू कश्मीर की एक सीट पर मतदान होगा। और चौथे दौर में जिन प्रमुख उम्मीदवारों पर नजरें होंगी उनमें बिहार के बेगूसराय सीट से केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह, उत्तर प्रदेश की कन्नौज लोकसभा सीट से डिंपल यादव, कानपुर से पूर्व केंद्रीय मंत्री श्रीप्रकाश जायसवाल, पश्चिम बंगाल की आसनसोल लोकसभा सीट से टीएमसी के मुनमुन सेन और बीजेपी उम्मीदवार बाबुल सुप्रियो का नाम शामिल है। वहीं आज ओडिशा विधानसभा चुनाव के चौथे चरण के लिए भी नामांकन दाखिल करने की आखिरी तारीख है। इस दौर में बयालीस विधानसभा सीटों पर उनतीस अप्रैल को मतदान होना है। नामांकन पत्रों की जाँच कल होगी, जबकि नाम वापसी की आखिरी तारीख बारह अप्रैल है। नतीजों का ऐलान तेईस मई को ही होगा।
लोकसभा चुनाव के लिए आज चुनाव प्रचार का आखिरी दिन है और पहले चरण के लिए चुनाव प्रचार पूरे चरम पर है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज महाराष्ट्र के लातूर में जनसभा को संबोधित किया। इस मौके पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के निशाने पर कांग्रेस और एनसीपी रही। प्रधानमंत्री ने कहा कि कांग्रेस में भ्रष्टाचार ही शिष्टाचार है। नोट से वोट खरीदने का ये पाप इनकी राजनीतिक संस्कृति रही है। प्रधानमंत्री ने कहा कि हमारी संस्कृति और परंपरा की रक्षा और राष्ट्र की सुरक्षा के लिए ही हमारे सारे काम और संकल्प हैं। घुसपैठ को पूरी तरह बंद किया जाएगा, ये हमारा संकल्प है। नक्सलियों पर प्रहार करेंगे और आदिवासियों तक विकास का लाभ पहुंचाने के लिए हमने दिन रात मेहनत की है। आतंकवादियों के अड्डे पर घुसकर उन्हें मारेंगे, ये नए भारत की नीति है। आतंक को हराकर ही हम दम लेंगे, ये हमारा संकल्प है। उन्होंने कहा कि जम्मू कश्मीर में राष्ट्रवादियों के मन में हमें, हमने नया विश्वास जगाया है।
ये पाकिस्तान कह रहा है, वही भाषा कांग्रेस के चुनाव मैनिफेस्टो में दिखाई दे रही है। भाइयों बहनों, ये बड़े जोरों से कह रहे हैं कि देश में से हम देशद्रोह का कानून हटाएँगे। मैं जरा कांग्रेस वालों को कहता हूँ कि दर्पण में जाकर के अपना मुँह देखो, आपके मुँह में मानव अधिकार की बातें शोभता शोभा नहीं देती है। आप कांग्रेस वाले, आपको हिंदुस्तान के एक एक बच्चे को जवाब देना पड़ेगा, हिंदुस्तान के एक एक बच्चे को न्याय देना पड़ेगा। आप कांग्रेस वालों ने बाला साहब ठाकरे का नागरिकत्व छीन लिया था, मतदान करने का अधिकार छीन लिया था।
इसके अलावा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज कर्नाटक, तमिलनाडु में भी चुनाव प्रचार करेंगे। प्रधानमंत्री कर्नाटक के चित्रदुर्ग और मैसूरू में रैलियों को संबोधित करेंगे। तमिलनाडु के कोयम्बटूर में भी वो रैली करेंगे। वहीं बीजेपी अध्यक्ष अमित शाह तेलंगाना के दौरे पर हैं, जहाँ उन्हें शमशाबाद में जनसभा को संबोधित किया।
देश की जनता ने तय किया है। मोदी जी का नेतृत्व पाँच साल तक देश ने देखा है। ये पाँच साल के अंदर मोदी जी के नेतृत्व में देश का सम्मान बढ़ाने का काम ये भारतीय जनता पार्टी की नरेंद्र मोदी सरकार ने। जातिवाद, परिवारवाद, भ्रष्टाचार, तुष्टिकरण, इससे लैस पार्टियाँ देश का भला नहीं कर सकती। कांग्रेस पार्टी भी परिवारवाद से ग्रस्त है, यहाँ पर केसीआर की पार्टी भी परिवारवाद के ग्रस्त है।
लोकसभा चुनाव में पश्चिमी उत्तर प्रदेश के आठ लोकसभा क्षेत्र में आज प्रचार के अंतिम दिन नेताओं ने भी मोर्चा संभाला है। कांग्रेस महासचिव और पूर्वी उत्तर प्रदेश की प्रभारी प्रियंका गांधी वाड्रा भी आज बिजनौर में कांग्रेस प्रत्याशी नसीमुद्दीन सिद्दीकी के पक्ष में रोड शो कर रही हैं।
वहीं बीएसपी प्रमुख मायावती आज बिजनौर के दौरे पर हैं, जहाँ उन्होंने बीएसपी, एसपी और आरएलडी गठबंधन के पक्ष में वोट देने की अपील की। बात चुनाव स्पेशल की केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने कहा है कि वो लोकसभा चुनाव में नागपुर सीट से प्रचंड बहुमत के साथ जीत दर्ज करेंगे। हमारे संवाददाता रविंद्र सिंह श्योरान ने नितिन गडकरी से खास बातचीत की।
हमारे साथ बात करने के लिए इस वक्त मौजूद हैं बीजेपी के वरिष्ठ नेता और नागपुर से बीजेपी के लोकसभा उम्मीदवार नितिन गडकरी जी। सर किन किन खास मुद्दे हैं क्या क्या उपलब्धियाँ आपकी पाँच साल में रही?
मैंने पाँच साल में मेरे कॉन्स्टिट्यूंसी में metro, broad gauge metro, garden, stadiums, road, bridges, institution और सोशल, कल्चरल और स्पोर्ट्स तीनों विषयों में काम किया, हेल्थ सर्विसेज में काम किया और सत्तर हज़ार करोड़ से ज़्यादा काम मेरे कॉन्स्टिट्यूंसी में हुए हैं। और मैं जो किए हुए काम है उसी एजेंडा पर खड़ा हूँ। मैंने कभी जात, पंथ, धर्म, भाषा और पार्टी उसका डिस्क्रिमिनेशन किया नहीं। जो आए सबका काम किया, सबका साथ सबका विकास, इसी सूत्र के साथ काम किया है। मेरा विश्वास है कि पिछले बार मैं दो लाख पचासी हज़ार वोटों से जीता था, इस बार मैं पाँच लाख वोटों से जीतूंगा, मेरा जीत निश्चित।
लेकिन सर इस बार आपका मुकाबला आपके चेले से ही हो रहा है।
नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। वो तो ऐसा है कि हर आदमी को चुनाव लड़ने का अधिकार है। वो पहले कांग्रेस में थे, कांग्रेस छोड़कर बीजेपी।
और वो गर्व से कहते हैं कि मैं नितिन जी का चेला हूँ।
मेरा देखो, मेरा उनको आशीर्वाद दिया मैंने, क्योंकि लोकतंत्र में चुनाव लड़ने का सबको अधिकार है। वो मेरे मित्र हैं और पहले भी थे, आगे भी रहेंगे। बाकी चुनाव की राजनीति है, उनको लड़ने का अधिकार है। मेरी शुभकामनाएं।
सर आप पहले स्वयंसेवक हैं जो नागपुर से चुनाव जीता है, इसके पहले कोई जीत नहीं पाया। तो इस बार का मुकाबला कुछ अलग है, कड़ा है, क्योंकि बीजेपी के पहले नेता थे नितिन नाना पटोले, इस बार कांग्रेस से लड़ रहे हैं।
नहीं, वो नागपुर के नहीं है, वो बाहर से आए हुए हैं। हमारा दुर्भाग्य है कि कांग्रेस के पास नागपुर में कोई उम्मीदवार नहीं मिला और इसलिए यहाँ के लोग उनको नागपुर के बाहर मानते हैं। और इसलिए पब्लिक को मैं पचास साल में यहाँ मैं राजनीतिक जीवन में विद्यार्थी करके जुड़ा हूँ और कम से कम मैं पचास हज़ार लोगों से व्यक्तिगत पहचान रखता हूँ और मेरे लोग मुझे पहचानते हैं, मुझे समझते हैं, मैं कैसा हूँ उनको मालूम है। तो मेरा विश्वास है कि लोगों का आशीर्वाद मुझे बहुत अच्छे तरीके से मिलेगा।
नाना नागपुर सीट से नितिन गडकरी का मुकाबला नाना पटोले से है। हमारे संवाददाता रविंद्र सिंह श्योरान ने नाना पटोले से खास बातचीत की, जिसमें उन्होंने नागपुर सीट जीतने का भरोसा जताया है।
सर, ये जो क्षेत्र है नागपुर में लंबे समय तक कांग्रेस लगातार जीतती रही है। अगर दो बार को छोड़ दिया जाए, एक बनवारी लाल पुरोहित बीजेपी से जीते, दूसरी बार गडकरी जी, तो आपको क्या लगता है कि एक बार फिर से आप लोग जीत पाएंगे, अपने गढ़ को वापस रिक्लेम कर पाएंगे?
बिल्कुल, वो भी बहुमतों से जीत के आएंगे, क्योंकि जिस तरह से झूठ बोलकर, जो झूठ बोलकर उन लोगों ने जो सत्ता ली थी, लोग बेबाक हो गए, लोगों में बहुत गुस्सा है।
गडकरी जी कहते हैं कि उन्होंने इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट किया है, मेट्रो लेके आए हैं।
वो सिर्फ दिखावा है, वो दिखता है, लेकिन उसके अंदर का कालापन लोगों को पता चल गया है।
आप किसान कांग्रेस के अध्यक्ष हैं सर, ये इलाका विदर्भ का खासतौर पर किसानों की बहुत ज़्यादा आत्महत्याएं इस इलाके में हुई हैं। ये सरकार आने के बाद कुछ बदला है या अभी तक और सुधार की ज़रूरत है?
अभी राहुल जी चार दिन के पहले आए थे और उसमें आपने देखा होगा कि मिहान के प्रॉपर डेवलपमेंट के लिए राहुल जी ने यहाँ कह के गए और मेड इन विदर्भा ये एक स्लोगन यहाँ पे देखे गए, जिसे यहाँ पर आप देखोगे कि मिहान एक ऐसा सेंटर है जहाँ से हम दुनिया में किसानों की फसल को हम पहुँचा सकते हैं, जो कार्गो डेवलपमेंट को जो कांग्रेस ने उस समय में लाया था। और इसलिए किसानों की आत्महत्या भी उसको रोकने के लिए भी एक पर्याय व्यवस्था ये नागपुर से बन सकती है। उस तरह से हमने शुरुआत भी हो गई।
आंध्र प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम और ओडिशा विधानसभा की 28 सीटों के लिए भी प्रचार आज शाम थम जाएगा। इन राज्यों में भी 11 अप्रैल को मतदान होना है। आंध्र प्रदेश विधानसभा की सभी 175 सीटों पर मतदान 11 अप्रैल को होगा। यहां मुख्य मुकाबला चंद्रबाबू नायडू की सत्तारूढ़ टीडीपी, जगनमोहन रेड्डी की वाईएसआर, बीजेपी और कांग्रेस के बीच है। तेलुगु देशम पार्टी को उम्मीद है कि उनकी कल्याणकारी योजनाओं का फायदा पार्टी को चुनाव में मिलेगा। वहीं वाईएसआर कांग्रेस सरकार के खिलाफ माहौल का फायदा लेकर पहली बार सत्ता में आने की कोशिश कर रही है। अरुणाचल प्रदेश की सत्तावन सीटों पर भी 11 अप्रैल को मतदान होना है। अरुणाचल प्रदेश में इस बार बीजेपी और कांग्रेस के बीच कड़ी टक्कर है, जहां सत्तारूढ़ बीजेपी और कांग्रेस दोनों दलों के प्रत्याशी समान लोकप्रियता का दावा कर रहे हैं। राज्य में लोकसभा और विधानसभा चुनाव एक साथ होने हैं। तीन सीटों पर बीजेपी उम्मीदवार पहले ही निर्विरोध निर्वाचित हो चुके हैं। वहीं सिक्किम की सभी बत्तीस सीटों पर एक ही चरण में 11 अप्रैल को मतदान होगा। इस वक्त राज्य में मुख्यमंत्री पवन कुमार चामलिंग की अगुवाई में सत्तारूढ़ सिक्किम डेमोक्रेटिक फ्रंट एक बार फिर राज्य में वापसी की कोशिश में है। राज्य के मुख्यमंत्री पवन कुमार चामलिंग पांच बार यहां से मुख्यमंत्री रह चुके हैं, छठी बार फिर मैदान में उतर रहे हैं।
ओडिशा की एक में से 28 विधानसभा सीटों के लिए पहले चरण में 11 अप्रैल को मतदान होना है। विधानसभा सीटों के लिए चुनाव में यहां मुख्य मुकाबला सत्तारूढ़ बीजू जनता दल बीजेपी और कांग्रेस के बीच होगा। सिक्किम में लोकसभा के साथ ही विधानसभा चुनाव 11 अप्रैल को यहां होना है और मुख्य मुकाबला मुख्यमंत्री पवन कुमार चामलिंग की अगुवाई वाली सत्तारूढ़ सिक्किम डेमोक्रेटिक फ्रंट और सिक्किम क्रांतिकारी मोर्चा के बीच है। बीजेपी और कांग्रेस भी यहां किस्मत आजमा रही है।
सिक्किम में लोकसभा के साथ ही विधानसभा की सभी 32 सीटों पर गुरुवार 11 अप्रैल को मतदान होना है। यहाँ पिछले 25 साल से मुख्यमंत्री पवन कुमार चामलिंग की अगुवाई वाली सिक्किम डेमोक्रेटिक फ्रंट सत्ता में है। एसडीएफ एक बार फिर राज्य में वापसी की कोशिशों में लगी हुई है। वहीं सिक्किम क्रांतिकारी मोर्चा भी इस बार जीत का दावा कर रहा है।
If we are not caring, then how can this uh, state can be a beautiful and most successful state in India?
For 25 years, there is a lot of in- incumbency. It is very natural. Are you also facing anti-incumbency?
Not at all. Because we are always moving with the time, with the innovative ideas and philosophy of our chief minister, you know.
नहीं नहीं, अभी तक जितना भी झूठ बोल के सत्ता में आ गया तो अभी तो टोटल जितना भी सिक्किम का जनता है जो नागरिक वो समझ चुका है कि एसडीएफ गवर्नमेंट और एसडीएफ पार्टी कैसा है, इसलिए पूरा पब्लिक ही रेडी है इनके हराने के लिए।
पिछले विधानसभा चुनाव में एसडीएफ को 22 सीटों पर जीत हासिल हुई थी, जबकि सिक्किम क्रांतिकारी मोर्चा को 10 सीटों पर जीत मिली। इस बार बीजेपी और कांग्रेस भी किस्मत आजमा रही है। बीजेपी ने लोकसभा के साथ ही विधानसभा की 24 सीटों पर उम्मीदवार उतारे हैं।
मुकाबला तो अब किसके साथ करना है, मेरा तो सबसे ज़्यादा तो जनता के साथ विश्वास है और मैंने भी बहुत जनता गरीब नीचे से लेकर ऊपर तक की जनता के लिए बहुत कुछ किया है और मेरा काम पर विश्वास है मुझे।
इस बार के चुनाव में भ्रष्टाचार और बेरोजगारी बड़ा मुद्दा है। नतीजों का ऐलान 23 मई को होगा।
अब देखना यह है कि 11 अप्रैल को चुनाव में कितने लोग इनके पक्ष में आते हैं और 23 मई को जब चुनाव के नतीजे आएंगे तो कितनी सीटें इनकी आती हैं। Rajya Sabha Television के लिए कैमरा पर्सन डी के पांडे के साथ गैंगटॉक से अखिलेश सुमन।
पूर्व अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल खिलाड़ी बाईचुंग भूटिया भी सिक्किम के राजनीतिक मैदान में कूद पड़े हैं। उनकी पार्टी हमरो सिक्किम पार्टी विधानसभा के साथ ही एकमात्र लोकसभा सीट पर भी चुनाव लड़ रही है। Rajya Sabha TV संवाददाता अखिलेश सुमन ने उनसे खास बातचीत की।
भूटिया जी, कैसे आपने पार्टी बनाने की सोची? आप तो फुटबॉलर थे।
नहीं, हम सोचा सिक्किम में अभी लास्ट 2014 में दो पार्टी का इलेक्शन हुआ था, तो हमने सोचा एक सिक्किम में एक, एक और अच्छे ऑप्शंस देने के लिए, ताकि एक साफ साफ क्लीन राजनीति देने के लिए।
आपने विधानसभा और लोकसभा दोनों के लिए कैंडिडेट उतारे हैं?
जी जी, हमने दोनों लोकसभा और असेंबली सीट्सों में उतारे हैं, तो हमारा लोकसभा कैंडिडेट्स भी है और असेंबली में हम लोग ने एटलीस्ट तेईस चौबीस कैंडिडेट्स दिया हुआ है।
आप कहाँ से लड़ रहे हैं?
मैं गैंगटोक से लड़ रहा हूँ, ये असेंबली के लिए लड़ रहा हूँ जी।
विधानसभा के लिए? तो चीफ मिनिस्टर बनने का एस्पिरेशन है?
आ, मुझे अभी तो चीफ मिनिस्टर बनने का नहीं, अभी हम एक सीट, एक या दो सीट हम लोग जीतने के लिए, मैं, जो मैं दो सीट में लड़ रहा हूँ उसका हम पूरे जोरदार कोशिश कर रहे हैं।
लोकसभा में आपका किस तरह का एफिलिएशन रहेगा, एनडीए के साथ या यूपीए के साथ, किसके साथ रहेगा?
अभी तो हम लोग फिलहाल सिक्किम में भी कोई पार्टी के साथ नहीं गया, गठबंधन किसी के साथ नहीं किया। इनफैक्ट नेशनल पार्टी भी है इधर लड़ रहा है, कांग्रेस भी लड़ रहा है, बीजेपी भी लड़ रहा है। हम लोग अभी तक एटलीस्ट सिंगल पार्टी होके गया हूँ और पोस्ट इलेक्शन भी अगर हम लोग का लोकसभा में कैंडिडेट अच्छा कर पाएंगे और जीत पाएंगे तो हम लोग जो सिक्किम के लिए और सिक्किम का हित के लिए काम करेंगे वो नेशनल पार्टी के साथ हम लोग डेफिनेटली काम करेंगे।
फाइनली आपका मुद्दा क्या है चुनाव में?
अभी तो सिक्किम में जो जिस तरीके से स्पेशली युवा लोग के लिए हम लोग का अनएम्प्लॉयमेंट लेके बहुत ज़्यादा हो रहा है, अनएम्प्लॉयमेंट हाईएस्ट है, भ्रष्टाचार लेके बहुत सिक्किम में अभी जिस तरीके से भ्रष्टाचार हो रहा है, तो हम चाहते हैं कि एक सिक्किम को क्लीन पॉलिटिक्स देने के लिए इधर हम लोग डिफरेंट कम्युनिटीज़ है तो एक साथ सबको रेस्पेक्ट मिलके एक साथ होने के लिए चाहता है कि हम एक डिविसिव पॉलिटिक्स ना हो, एक क्लीन पॉलिटिक्स एक सिक्किम में और एट द सेम टाइम एक नेशनल इंटरेस्ट लेके काम करना चाहिए।
तो सिक्किम में एक क्लीन पॉलिटिक्स देने के लिए इन्होंने राजनीति में प्रवेश किया है और केंद्र में किसकी सरकार बनती है इसके लिए इन्होंने ऑप्शंस खोल रखे हैं, एक अनुभवी राजनीति की तरह। Rajya Sabha Television के लिए कैमरा पर्सन डीके पांडे के साथ गैंगटॉक से अखिलेश सुमन।
और गैंगटॉक से इस समय हमारे साथ सीधा जुड़े हैं हमारे संवाददाता अखिलेश सुमन। अखिलेश जी, जो तस्वीरें और जो आप ज़मीनी हकीकत सिक्किम से हम तक पहुंचा रहे हैं, साफ तौर से दिख रहा है कि इस बार जो पांच बार से मुख्यमंत्री हैं चामलिंग और उनकी सिक्किम डेमोक्रेटिक फ्रंट जिनका दबदबा लगातार कायम है, लेकिन इस बार एसकेएम और बाईचुंग भूटिया के नेतृत्व में हमरो सिक्किम पार्टी उनके दबदबे को कम करने की पूरी जुगत में है। वहीं हम देख रहे हैं कि नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री की छवि के जरिए बीजेपी साथ ही कांग्रेस भी सिक्किम की सियासत में जगह बनाने की फिराक में है। क्या कुछ आप समझ पा रहे हैं? एक छोटा सा राज्य है, लेकिन यहाँ की राजनीति हम देख रहे हैं कम दिलचस्प नहीं दिख रही है।
देखिए, छोटा सा राज्य है लेकिन सिक्किम हमारे लिए आ, कहें कि बहुत ही महत्वपूर्ण है रणनीतिक रूप से। चीन की सीमा सिक्किम से जुड़ती है और ऐसे में सिक्किम को हमारी राजनीतिक मुख्य धारा में लाना बहुत जरूरी है। इसीलिए यह जानते हुए कि सिक्किम में मुख्यतः क्षेत्रीय दलों के बीच में मुकाबला होता रहा है जब से सिक्किम भारत में शामिल हुआ, लेकिन उसके बावजूद चाहे वो कांग्रेस पार्टी हो या बीजेपी हो, लगातार इस बात के प्रयास करते रहे हैं कि उनकी राजनीतिक गतिविधियां खत्म नहीं हो। और यह बहुत ही खूबसूरत बात है कि अभी तक सिक्किम में किसी भी राष्ट्रीय राजनीतिक दल को कोई सीट, या तो असेंबली कहें या संसद के सीट हो, कभी नहीं मिला, लेकिन लगातार सक्रियता बनी रही, इसलिए एक संतुलन सिक्किम की राजनीति में रही है। निश्चित तौर पे सिक्किम एक विशेष दर्जा प्राप्त राज्य है। जिस तरह से जम्मू कश्मीर को 370 है, उसी तरह से सिक्किम को 371 एफ है, जिसके तहत यहाँ के लोगों को इनकम टैक्स में इनकम टैक्स रिटर्न दाखिल नहीं हो, करना होता, इनकम टैक्स नहीं देना होता। यहाँ के बिजनेसमैन जो लोकल बिजनेसमैन है जिनका रजिस्ट्रेशन सिक्किम में है, उनको कोई इनकम टैक्स दाखिल नहीं करना होता। तो इस मामले में सिक्किम को हमने काफी सहूलियतें दे रखी है और जिसका नतीजा निकलता है कि छन छन कर सिक्किम में विकास के भी काफी अवसर बने हैं।
हम्म।
आप देखेंगे कि सिक्किम के लोगों को कई तरह की सुविधाएं दी हैं सरकार ने, लेकिन चूंकि पांच टर्म से है चामलिंग, तो इस मामले में इस बार मैं देख रहा हूं कि एक बयार बह रही है।
जी। हम्म।
एक बयार एक तरीके से कहें कि राजनीतिक बोर्डम का भी बयार है, दूसरी तरफ एक तरफा जो राजनीति रही है सिक्किम की, उस एक तरफा राजनीति के कारण थोड़ा विकास का जो मामला है वो एक तरफा गया है।
हम्म। हम्म।
जो कुछ खास लोग हैं उनके हाथों में सत्ता केंद्रित हुई है, जो फायदे होते हैं वेलफेयर स्कीम्स के वो भी एक सेट के लोगों को मिला है और लोकतंत्र का भी थोड़ा सा लगता है कि एक सीमित हो गया है।
जी। ठीक है।
इसलिए सिक्किम जो क्रांतिकारी मोर्चा है वो इस बार काफी धूमधाम से और बहुत बड़ी तैयारी में देख रहा हूं कि सिक्किम में जो क्रांतिकारी मोर्चा है वो कर रहा है और रिस्पॉन्स भी मिल रहा है।
जी अखिलेश, यानी ये देखना होगा कि इस बार बदलाव के लिए वोट करती है सिक्किम की जनता या फिर से जो मुख्यमंत्री चामलिंग है उन्हें सत्ता पर काबिज करती है, देखना काफी दिलचस्प होगा।
तो एक अच्छी बयार है जो लोकतंत्र में जो प्रतिस्पर्धा चलती है।
फिलहाल बहुत बहुत शुक्रिया आपका इस बातचीत के लिए, इस जानकारी को हम तक पहुंचाने के लिए। वहीं अब बात उड़ीसा की करेंगे, जहां सत्तारूढ़ बीजू जनता दल ने अपना घोषणा पत्र जारी कर दिया। राज्य के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक ने इसे जारी किया। इस मौके पर उन्होंने कहा कि उनकी पार्टी अगर सत्ता में आती है तो मिशन शक्ति के तहत स्वयं सहायता समूहों को हर साल 500 करोड़ रुपए के सरकारी काम देगी। नवीन पटनायक ने स्वयं सहायता समूहों के प्रत्येक सदस्य और सभी एसएचजी को 5 लाख रुपए तक के शून्य ब्याज पर ऋण के लिए आकस्मिक बीमा सुविधा भी प्रदान करने का आश्वासन दिया है। बीजेडी अध्यक्ष ने यह भी घोषणा की कि अगर राज्य में सरकार बनती है तो प्रत्येक महिला के लिए 7 लाख रुपए की सालाना स्वास्थ्य कवरेज को बीजू स्वास्थ्य कल्याण योजना के तहत बढ़ाकर 10 लाख रुपए किया जाएगा। नवीन पटनायक ने केजी से पीजी मेडिकल इंजीनियरिंग पाठ्यक्रमों की सभी लड़कियों को मुफ्त शिक्षा देने का भी वादा किया। इसके अलावा उन्होंने प्रत्येक गरीब लड़की के लिए पच्चीस हजार रुपए की सहायता का भी वादा किया है। और इस समय उड़ीसा में मौजूद हैं हमारे संवाददाता अनु दीवान। अनु, उड़ीसा में बीजेडी नवीन पटनायक के एक छत्र राज्य के चलते सत्ता में एक बार फिर वापसी की उम्मीद लगाए है। वहीं बीजेपी और कांग्रेस ये मानकर चल रही है कि नवीन पटनायक के खिलाफ एंटी इनकम्बेंसी का लाभ उन्हें जरूर मिलेगा इस बार। कैसा मुकाबला यहाँ दिख रहा है और पहले चरण के प्रचार के आखिरी दिन क्या सरगर्मियां हैं?
बिल्कुल प्रीति, इस बार उड़ीसा का जो मुकाबला है वो बेहद दिलचस्प है, क्योंकि अब तक हम जो देखते आए थे कि बीजेडी एक पूरी रूलिंग पार्टी रही है, उसके आगे कोई कड़ा मुकाबला नहीं कर पाया था। लेकिन हम ये देख रहे हैं कि यहाँ पे लोगों की सोच बदल रही है, लोगों के विचार बदल रहे हैं, लोगों के मुद्दे उठ रहे हैं, लोग अब अपने मुद्दे उठा रहे हैं। तो बीजेडी का जो ट्रेडिशनल वोट है शायद वो उसके साथ ही होगा, लेकिन जो युवा है जो आजकल वो अपने लिए विकल्प तला, विकल्प तलाश रहा है। तो ये कह सकते हैं कि पहले चरण की वोटिंग के बाद आज पहले चरण की वोटिंग जो है थम जाएगी, लेकिन जब चुनाव के नतीजे आएंगे तो उड़ीसा भी एक ऐसा राज्य होगा जहाँ पे बेहद चर्चा करने के लिए सब तैयार रहेंगे। पहले एक ये वन साइडेड इलेक्शन हम देखा करते थे क्योंकि बीजेडी ने पिछली बार 20 सीटें जीती थी और एक सीट बीजेपी को मिली थी, लेकिन इस बार ऐसा नहीं देखने को मिल रहा है क्योंकि यहाँ पे लोग जो है मुद्दे उठा रहे हैं, मुद्दों के ऊपर बातचीत करना चाह रहे हैं।
जी। हम्म। जी।
तो यानी जो लोगों की सोच है वो बदल रही है, लोग अब मुद्दे उठा रहे हैं, उनको यहाँ पे विकास चाहिए, उनको यहाँ पे नौकरी।
हम्म हम्म हम्म। और अपने अलग अलग मुद्दों को ध्यान में रखकर ही वो इस बार वोटिंग के लिए निकलेंगे, ये आप समझ पाई हैं अब तक ओडिशा में रहकर। फिलहाल बहुत बहुत शुक्रिया आपका अनु, इस जानकारी को हम तक पहुंचाने के लिए। बात कुछ और अहम खबरों की। गृह कार्य संबंधी संसदीय स्थायी समिति संविधान के 125वें संशोधन विधेयक पर जाँच करके अब अपना प्रतिवेदन चुनाव बाद सौंपेगी। समिति के अनुरोध पर सभापति राज्यसभा ने इसकी अनुमति दे दी है। ये प्रतिवेदन समिति को 19 फरवरी 2019 को सौंपा गया था, लेकिन इस बीच चुनाव की घोषणा के नाते समिति अध्यक्ष ने सभापति से अनुरोध किया कि निर्धारित समय में विधेयक की जाँच करके रिपोर्ट देना संभव नहीं होगा और इसी के तहत सभापति ने विधेयक की जाँच और उस पर प्रतिवेदन प्रस्तुत करने के लिए समिति को समय, समिति का जो समय है उसको सत्रहवीं लोकसभा के गठन के बाद स्थायी समिति के पुनर्गठन की तारीख से तीन माह की अवधि तक के लिए बढ़ा दिया है। आयकर विभाग ने सोमवार को कहा कि उसने मध्य प्रदेश में छापेमारी के दौरान करीब दो सौ इक्यासी करोड़ रुपए की बेहिसाबी नकदी के विस्तृत और सुसंगठित रैकेट का पता लगाया है। विभाग ने बताया कि अधिकारियों ने 14.6 करोड़ रुपए की बेहिसाबी नकदी बरामद की और मध्य प्रदेश और दिल्ली के बीच हुए संदिग्ध भुगतान से जुड़ी डायरी और कंप्यूटर फाइलें अपने कब्जे में ले ली हैं। केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड यानी सीबीडीटी ने कहा है कि विभाग को 20 करोड़ रुपए की संदिग्ध नकदी के तुगलक रोड पर रहने वाले महत्वपूर्ण व्यक्ति के घर से दिल्ली की बड़ी राजनीतिक पार्टी के मुख्यालय तक कथित तौर पर जाने के सुराग मिले हैं। सीबीडीटी ने देर रात एक बयान जारी करके कहा कि अब तक शराब की दो सौ बावन बोतलें, कुछ हथियार और बाघ की खाल के अलावा 14.6 करोड़ रुपए की बेहिसाबी नकदी मिली है। सीआरपीएफ आज अपना शौर्य दिवस मना रही है। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने राष्ट्रीय पुलिस मेमोरियल जाकर अपना सर्वोच्च बलिदान देने वाले भारतीय वीर शहीदों को श्रद्धांजलि दी। राष्ट्रपति ने शहीद जवानों के परिजनों को मरणोपरांत शौर्य पदक प्रदान किए। समारोह में अपने संबोधन में उन्होंने कहा कि समृद्ध देश के निर्माण में जवानों का अहम योगदान है, देश को बलिदानियों की वीरता पर गर्व है।
तीस दिसंबर।
राष्ट्रपति ने पुलवामा हमले में शहीद हुए जवानों को नमन किया, राष्ट्रीय पुलिस संग्रहालय का अवलोकन भी किया और वीर परिवार ऐप भी लॉन्च की।
राष्ट्रीय पुलिस स्मारक में आकर अपना सर्वोच्च बलिदान देने वाले भारतीय पुलिस के वीर शहीदों को श्रद्धांजलि देना मेरे लिए एक भावुकतापूर्ण क्षण है। मरणोपरांत शौर्य पदक से आज सम्मानित वीरों की स्मृति को मैं नमन करता हूँ। देश की सेवा में प्राण न्यौछावर करने वाले जिन पुलिसकर्मियों के नाम यहाँ वॉल ऑफ वेलर पर लिखे गए हैं, वे हमारे राष्ट्र की पावन स्मृति का हिस्सा हैं और पूरा देश उन्हें साहस, वीरता और पराक्रम के लिए हमेशा याद रखेगा।
अहम अंतर्राष्ट्रीय खबर इजराइल से, जहाँ 120 सदस्यीय संसद के लिए मतदान जारी है। चुनाव में मौजूदा प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू और पूर्व सेना अध्यक्ष और ब्लू एंड व्हाइट पार्टी के नेता बेंजी गेन, बेनी गेंट्स के बीच सीधा मुकाबला है। नेतन्याहू तेरह साल से देश के प्रधानमंत्री हैं। नेतन्याहू अगर चुनाव भी जीत गए तो वो सबसे लंबे समय तक इजराइल का प्रधानमंत्री रहने वाले व्यक्ति बन जाएँगे। राज्यसभा के उपसभापति हरिवंश ने कहा है कि आज वैश्विक दुनिया में शिक्षा प्रणाली किसी देश का भाग्य बदलने की ताकत रखती है। दोहा में अंतर संसदीय संघ के सम्मेलन में शांति, सुरक्षा और कानून को कायम करने के लिए शिक्षा को बढ़ावा देने में संसद एक मंच विषय पर बोलते हुए उन्होंने ये बात कही। और इसी के साथ फिलहाल खबर दोपहर में इतना ही। आप बने रहिए Rajya Sabha TV के साथ। नमस्कार।